गाइस, क्या आप ये वाला शैम्पू लेने के बारे में सोच रहे हैं और साथ में उसका कंडीशनर भी? क्या आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई हैं, बहुत ही ज़्यादा फ्रेजाइल है, जो कि बहुत ज़्यादा टूटते रहते हैं? तो आप सोच रहे होंगे कि मैं ये वाला शैम्पू कंडीशनर यूज़ करके देखूँ, तो मैं ऑलरेडी इसको यूज़ कर चुकी हूँ, यह सारी डब्बी ख़त्म हो चुकी है दोनों की दोनों। तो मैं आज आपको उसका रिव्यू देने वाली हूँ। तो मैंने ये, मुझे ये शैम्पू जो रेकमेंड किया था मेरे हेयर स्टाइलिस्ट ने रेकमेंड किया था, क्योंकि मेरे जो बाल थे वो हेयर कलरिंग की वजह से बहुत ज़्यादा फ्रेजाइल हो गए थे और जल गए थे। तो उसको वो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए उसने मुझे ये वाला शैम्पू कंडीशनर सजेस्ट किया था। तो इसको मैंने अभी अच्छी तरह से यूज़ कर लिया है। तो इसको यूज़ करने के बाद मैं ये आपको ज़रूर कहना चाहूँगी कि जो मेरी हेयर फॉल थी <clears throat> वो पहले से थोड़ी सी कम हुई है। ऐसा नहीं है कि कम्प्लीटली बंद हो गई है, लेकिन ऑब्वियसली अगर आप इसको कॉन्टीन्यूसली यूज़ करते जाएंगे तो आपको काफ़ी फ़र्क लगेगा अपने बालों में। तो काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छा लगा इस शैम्पू एंड कंडीशनर को यूज़ करके। इसका जो कंडीशनर भी था वो भी बालों को बहुत स्मूथ बना देता है। एटलीस्ट फाइव मिनट्स आप ज़रूर रखें उसको वॉश आउट करने से पहले। तो मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी, अगर आप ये वाला शैम्पू कंडीशनर यूज़ करते हैं तो आपका बिल्कुल भी मनी वेस्ट नहीं होएगी और आपको पूरा पैसा वसूल ये शैम्पू कंडीशनर है। बट ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही है जो कि आपके बालों को हेल्प कर सकता है, और भी बहुत सारे शैम्पू कंडीशनर्स हैं जो कि आपके बालों को स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको अफोर्ड कर सकते हैं, इसका जो प्राइस है वही मार्केट में वो फिफ्टी सेवन डॉलर्स है। जो मैंने परचेज़ किया था, मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था, वो अडोर ब्यूटी ऐप है। अडोर ब्यूटी ऐप से मैंने ये परचेज़ किया था। और सेम the conditioner, अगर आप दोनों इकट्ठा बंडल की तरह वहाँ से बाय करेंगे तो आपको हंड्रेड डॉलर्स में पूरी डील मिल जाएगी। तो बाकी डिस्काउंट्स वगैरह चलते रहते हैं, वो आप अडोर ब्यूटी की वेबसाइट से आप देख सकते हैं। तो ये था कि मेरा रिव्यू मेरे को काफ़ी अच्छा लगा, बट मुझे इसका यही प्रॉब्लम था कि ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। एक शैम्पू के लिए फिफ्टी सेवन डॉलर्स देना और फिर कंडीशनर के लिए भी फिफ्टी डॉलर्स स्पेंड करना, तो ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो जाता है। बट फिर भी अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो गो फॉर it.